ये है सुशील मोदी जी का दोहरा चरित्र। आनंद मोहन की रिहाई के लिए नीतीश कुमार पहल करें। इसमें आनंद मोहन जी का फोटो और सुशील मोदी का फोटो है। राजीव गांधी की हत्या में दोषी पाए गए लोगों को रिहा किया जा सकता है, तब पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई भी संभव है। इसके लिए राज्य सरकार को कानून का पालन करते हुए गंभीरता से पहल करनी चाहिए। ये बातें सुशील मोदी जी ने ट्वीट में कहा था। उसमें नरेंद्र मोदी का भी फोटो लगाए हुए हैं, ये देखिए।
नमस्कार, स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं आपके साथ रूपम। आनंद मोहन की रिहाई पर जोरों शोरों से चर्चा हो रही है पक्ष और विपक्ष दोनों में। चलिए, आज नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने जिस तरह से बयान दिया है, हालांकि आनंद मोहन जी कहते नजर आए हैं, लेकिन साफ तौर पे आनंद मोहन को तो नहीं, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने यह भी कहा है कि आनंद मोहन जी के साथ जो 27 और लोगों की जो रिहाई हो रही है तो वो कुख्यात अपराधी हैं और उनके रिहाई होने के बाद क्या होगा वो तो आप सभी को पता ही है कि किस तरह से जंगल राज स्थापित किया जा रहा है। और फिर उन्होंने यह भी कहा है कि अगर इन लोगों की रिहाई हो रही है तो कई ऐसे गरीब लोग हैं, दलित लोग हैं, जिन जो कम से कम चार लाख से भी ऊपर ऐसे लोग हैं जो 20 साल से ऊपर सज़ा काट चुके हैं लेकिन अभी भी जेल में बंद हैं, तो वैसे लोगों की रिहाई क्यों नहीं। चलिए, इसी मुद्दे पर बात करने के लिए आज हम आरजेडी में आए हैं और आरजेडी के प्रवक्ता एजाज अहमद जी हमारे साथ जुड़े जुड़े हुए हैं और इनसे बात करते हैं। एजाज जी, फिर से जंगल राज स्थापित करने की बात नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं।
देखिए, नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा जी को आनंद मोहन जी के संबंध में जो बातें उन्होंने कही है और जो वो सत्ता पक्ष पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, सबसे पहले उनको अपने नेता सुशील मोदी जी से पूछ लेना चाहिए कि उन्होंने 13 फरवरी 2023 को एक ट्वीट किया था कि आनंद मोहन की रिहाई के लिए नीतीश कुमार आनंद मोहन की रिहाई के लिए नीतीश कुमार पहल करें। और उसमें उन्होंने कहा था कि जब राजीव गांधी की हत्या में दोषी पाए गए लोगों को रिहा किया जा सकता है, तब पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई भी संभव है। इसके लिए राज्य सरकार को कानून का पालन करते हुए गंभीरता से पहल करनी चाहिए। ये बातें सुशील मोदी जी ने ट्वीट में कहा था। उसमें नरेंद्र मोदी का भी फोटो लगाए हुए हैं, ये देखिए। उसके बाद इन्होंने दूसरा ट्वीट किया था कि राजीव गांधी के हत्याकांड के दोषी बरी हो सकते हैं तो आनंद मोहन क्यों नहीं। इसमें आनंद मोहन जी का फ़ोटो और सुशील मोदी का फ़ोटो है, ये देखिए। उसके बाद इन्होंने लगाया था आनंद मोहन जी का हथकड़ी लगा हुआ फ़ोटो। आनंद मोहन एनडीए के पुराने साथी रहे हैं, उन्होंने नीतीश कुमार साथ मिलकर चुनाव लड़ा था। दुर्भाग्यपूर्ण घटना आनंद मोहन जी के जीवन और परिवार पर बहुत भारी पड़ा, उन्हें मुक्ति मिलनी चाहिए ताकि वे सार्वजनिक जीवन में योगदान कर सके। ये है सुशील मोदी जी का दोहरा चरित्र और भारतीय जनता पार्टी की राजनीतिक सोच। भारतीय जनता पार्टी जिस तरह की राजनीति करती है उसका पोल खुल गया है और वो मजिस्ट्रेट चेकिंग में पकड़े गए हैं, इसीलिए अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता। भारतीय जनता पार्टी के नेता उस समय क्यों भूल गए जब परिहार नियम जो गुजरात सरकार के द्वारा बिल्किस बानो मामले में ग्यारह अभियुक्तों को बाइज्जत बरी किया गया रिमिशन पॉलिसी के तहत, और उस समय जब माननीय प्रधानमंत्री ने लाल किला के प्राचीर से घोषणा किया था कि हम महिलाओं के मान सम्मान की रक्षा के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार, और उसी दिन तीन घंटे के बाद गुजरात सरकार ने फैसला लिया बिल्किस बानो के रेपिस्ट को रिहाई का। तो उस समय भारतीय जनता पार्टी के नेता मौन साधे हुए थे, उनको उस समय कानून नज़र नहीं आ रहा था।
मतलब आप लोगों का यही कहना है ना कि रेपिस्ट के रेपिस्ट की अगर ये हो गई है तो हम भी किसी का भी ये करवा सकते हैं।
कानून तोड़ने वाले कानून तोड़ने वाले कानून की बात करते हैं, यही मजाक लगता है। जिस तरह की राजनीति भारतीय जनता पार्टी करती है, ये राजनीति का कहीं ना कहीं मखौल बना रहे हैं।
अब वो तो इतना तक कह रहे हैं कि उन सत्ताईस लोगों की भी रिहाई हो रही है, तो यानी कि कहीं ना कहीं चुनावी मतलब चुनाव को देखते हुए जीतने के लिए ऐसा कर रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को चुनाव और सत्ता नज़र आता है, हमको आम और ख़ास में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता है।
अच्छा।
हमने जो फैसला लिया है वो नियमता फैसला लिया है। नियमता फैसला ये है कि जो लोग अपनी सज़ा पूरी कर चुके और उसको जो सरकार की तरफ से रिमिशन पॉलिसी का लाभ मिलना चाहिए वो लाभ मिला।
हम्म। माले वाले भी खड़ा हो रहे हैं, वो भी कह रहे हैं कुछ लोगों की कि तो वो तो बाईस साल तक सजा काट चुके हैं, तो उन लोगों की रिहाई क्यों नहीं है?
देखिए, सरकार हर चीज़ पर ध्यान दे रही है और हर चीज़ को हर चीज़ को हर चीज़ को देखने का काम करेगी।
माला माले तो आपके समर्थन
देखिए, यहाँ पर समर्थन और विरोध का मामला नहीं है, यहाँ पर मामला है पॉलिसी का, और पॉलिसी के तहत जो भी लोग आएंगे, जो भी फिट होंगे, उन पर सरकार जो कानून और नियम की प्रक्रिया उसके अंतर्गत कार्रवाई करेगी।
हम्म। आ, एक सवाल और है कि जुमे की नमाज जो है, आपसे मैं सवाल कर रही हूँ कि जुमे की नमाज आप लोगों के लिए कितना इम्पोर्टेंट रहता है?
देखिए, जुमे का नमाज हो या कोई भी नमाज हो, नमाज इम्पोर्टेंट है।
विजय सिन्हा कह रहे हैं कि एक साल पहले की बात वो करें कि जब वह विधानसभा के जो अध्यक्ष रहा करते थे उस समय anand mohan की रिहाई की बातें चर्चा हो रही थी, उसमें साढ़े बारह का टाइम हो रहा था, जुमे की नमाज का टाइम था, उस समय बोले कि अब तो छुट्टी हो जाना चाहिए। तब नेता ये उस समय विपक्ष में थे तेजस्वी यादव, उस समय उन्होंने यह कहा था कि नहीं इस पे चर्चा होना ज़्यादा ज़रूरी है, और उसने छुट्टी भी नहीं दी थी।
देखिए, जिस तरह का प्रलाप करते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता, उनको हर चीज़ में सिर्फ और सिर्फ एजेंडा चाहिए, हर चीज़ में नफ़रत चाहिए, हर चीज़ में धर्म चाहिए, और हमको हर चीज़ में इंसानियत चाहिए।
हम इंसान को देखते हैं, इंसानियत को देखते हैं, मानवता को देखते हैं, मानवीय पक्ष को देखते हैं और उसी अनुसार फैसला करते हैं।
अच्छा, एक बात और,
भारतीय जनता पार्टी जो राजनीति करती है वो राजनीति अब देश के लोग नहीं चाहते हैं, ये समझना चाहिए भारतीय जनता पार्टी को।
विजय सिन्हा माफी मांगने के लिए भी बोल रहे हैं कि अगर आनंद मोहन की गलती से अगर आप लोगों को सजा मतलब हो गया है तो आप लोग खुले आम तौर पे माफी मांगिए कि हाँ गलती हुआ है।
ये तो सबसे पहले सबसे पहले माफ़ी उनको मंगवाना चाहिए सुशील मोदी जी से कि एक तरफ गले लगाते हैं, दूसरे तरफ उनका विरोध करते हैं।
अच्छा,
जब विरोध करना था तो गले क्यों लगाए, और जब गला लगाना था तो विरोध किस बात का। इसी से स्पष्ट होता है कि भारतीय जनता पार्टी की सोच कहाँ पहुँच गई है। राजनीतिक और राजनीतिक सोच भारतीय जनता पार्टी की शून्यता पर पहुँच गई है।
अच्छा, क्या आनंद मोहन जी से आप लोग माफी मांगने वाले हैं?
देखिए, यहाँ पर मामला कानून का है, कानून के प्रक्रिया के तहत सारी चीज़ होती है। कानून जो कहता है उसी के अनुसार कार्रवाई की जाती है और देश चलता है संविधान से और संवैधानिक व्यवस्था से, उसमें हम लोग पूरी तरह से पालन करते हैं और उसी के अनुसार कार्रवाई की गई है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
आइए सर।
तो आनंद मोहन की रिहाई पे आपने सुना ही कि किस तरह से नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा का बयान आया और फिर उस पर आरजेडी से भी बयान दिया गया आनंद मोहन की रिहाई पे कि इनका कहना है साफ तौर पे कि बीजेपी राजनीति कर रही है, ना कि हम लोग कर रहे हैं। चलिए, ऐसी और भी तमाम खबरों के लिए बने रहें आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।